हेलो फ्रेंड्स मैं इस्टेडी 91 चैनल से नितन गुपता आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है ना यह महानियावादी का जस्ट अगला टॉपिक सुरू कर रहे हैं ठीक है आप सेक्षन पे मज़ जाएगा लेकिन यह चीज़ नहीं होता दोस्तों कांट्रोलर होता सी ओंपी टी यारो डबल लियार एनध कॉम्ट्रोलर एंड और जर्णलर फिंडियर इसको हम साटकट में कैग बोलते हैं ठीक है ना सी एजी बोलते हैं कैग बोलते हैं तो कैक का वर्डन मिलता है अनुछेद 148 में ठीक है तो भारत आ किसके बारें बताये गए किस तरह से क्या बताया गया किस तरह से तो यहां कहा गया कि जो तो संगोंगे ढम राज्य का लेखा करने के लिए CAG की नियुक्ति करती हैं, बस सिंपल सी बात है, सरकार है ना, चाहे राजय सरकार हो, चाहे केंसरकार हो, उनके आय ब्याय का लेखा तो होगा ना, क्या यहां क्यवल ब्याय का होगा है, उनके आय का लेखा नहीं होता होगा, होता होगा, ठीक ना, उनका भी होता है, आय और ब कौन सा है राशपती है उसको वेज़े जाएगी और राशपती इस रिपोर्ट को क्या करेगा राशपती इस रिपोर्ट को संसद में रखवाता है किस लिए बहस करने के लिए लोगों को जानने के लिए कि लोग सभा राजसभा के लोग भी इसके बारे में जाने कि जो हमारी संग सरकार है उसके खर्चे क्या है सिंपल सी बात है और इधर क्या करती है अगर सीजी राज सरकार के मामले में रिपोर्ट तैयर करती है तो राज सरकार को वेजीगी राज सरकार को रिपोर्ट देगी तो राज सरकार में किसी देगी रिपोर्ट राज जेपाल को देगी और बिधान मंडल में आपका बिधान सबा तो होगा ही होगा हर जगा इसके लावा बिधान परिशत तो वो रखवाएगा वहाँ पर भाहस होगा कि राज सरकार के क्या खर्चे है तो सिंपल सी बात है ठीक ना अलग-अलग दोनों का खर्चा इसके लावा देखिए यह भारतिय लेखा परिचड एम लेखा विभाग का मुख्या होता है किसका झोभी लेखा परिचडवी भाग है और यो लेखा विभाग है साथ साथ देश की संपूड वित्तिय विवस्था का भी नियंत्रक होता है, तो आप से जहां पूच्छन सकता है कि देश की संपूड वित्तिय विवस्था का नियंत्रक कौन है, तो क्या आईगा question, आपका answer में कह रहा काइग यहां पर देखिए RBI मत्टिक करेगा कि RBI बित्त को मोनेटरी पॉलिसी लांच करती है मोनेटरी टर्म्स को बताती है ठीक है और मनी से ले ट्रेट्स का प्रॉब्लम होता है कंट्रोल करना इसू करना यह सब होती है पूरी बित्ती ब्योस्था का नियंत्रक कोन माना जाता है ठीक है पब्लीक फाइनेंस के साथ साता कर देखे तो और अगर इसकी नियुक्ति के बारे हम बात करते हैं तो नियुक्ति इनकी करता है लिए राश्पति के आधिकार में उसमें देखा था कि राश्पति महांनयवादी और इनका कारेकाल क्या होता है ? इनका कारेकाल नार्मल होता है 6 या 65 वर्ष ऀल्दों दोनों मैंसे जूल्स जल्दी हो जब्ध़ ओड़ सकते हैं, इसके लाम पर हटाया जाता है इसके लावा निर्वाचन आयोग का जो अध्यक्ष होता है उसको भी हटाया जाता है इन लोगों को पर कभी भी महाव्योग नहीं लगता है आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि इनको पर महाव्योग लगता है ठीक है इनको साबीत अधाचार के अधार पर ही हटाए जाता है इनके बारे में कुछ special points जान लीजी ठीक अच्छा दोस्तों यह आप याद कैसे रखेंगे 6 वर्स और 65 में से जो अधी यह दिख होगा ठीक क्या होता ना कि जो कायक होता ना वो जैसे माली जी एक सरकार है यभी मोदी जी की सरकार है तो मोदी जी ने कायक की तब वो न्यूक्त करेगा तो इसी वज़र से इनका time period जो लोकसवा करकर अगर 5 साल है तो इनका कारेकाल एक साल ज्यादा हो जाता है यानि 6 साल तक फिर अगले बार नहीं सरकार आएगी वो अपने इसाब से अपने कैक को न्यूक्त करेगी ठीक है इसलिए इंका कारेकाल क बहुत चीज़ें पता होती है तो अगर ऐसे मुआ संग राज में किसी पद को धार्ण करता है तो यहां क्या होगा भारत का इतना बड़ा ब्यवस्ता जानता है तो वह चीज़ों को लीक कर सकता है इसको इसके उपर क्या लगाएगा नियंत्र लगाएगा कि जो कैक होगा संग राज सरकार में कोई धारण नहीं करें महान्यवादी भारत सरकार का वकिल था इसका प्राइवेट में भी अपनी प्रैक्टिस कर सकता है तबी तो बाबरी मजीद टूजी स्पेक्टर मगरा देख रहा था लेकिन यहां ऐसा नहीं है ठीक है वह अपनी अपना अलग से लेकिन इसका संसद्वान इधायत किया जाता है और इसका वेतन जो सुप्रीम कोट का जज होता ना उसके वेतन के बराबर होता है ठीक है तो कुछ बाते में आपसे करना चाहता हूं पिछली वीडियो में भी मैंने कहा था जो लोग जानते हैं बहुत अच्छी बात है उनक मुझे कुछ फायदा हो जाएगा ठीक है और ऐसा मैं क्यूं कह रहा हूं दोस्तों देखे बहुत सारे लोग हैं वो वीडियो बनाते हैं तो दो चार दस वीडियो अच्छा बनाके डाल दिये और उसके बात कहते हैं कि आप हमारे यहां से पेंड्राइब कोर्स खाइद ली कि मैं सारी से जोग करूं फिर भी मैं कंटेंट्स को कलिट करता हूं और जो लोग भी पढ़ते हैं मेरे वीडियो को उन्हें पता होगा कि मेरा अगरे कंटेंट और लोगों से कितना दिफरेंट होता है आपकी एक बी टॉपिक छुटी नहीं होगी कहीं अगर कुछ भी कोज़न नहीं लांज करना चाहता है मैं जानता हू कि आप इस विजेंड से हैँ और आपके लिए जितना भी अच्छा कर सकता हूं करूंगा तो जब मैं जानता हूं कि पैसा मुझे यूटूप दे सकता है गूगल दे सकता तो फिर आपसे मैं पैसे क्यों लो, ठीक है, आपसे मुझे नहीं चाहिए पैसे, आप बिंदास पढ़ाई करो, अपना सेलेक्शन लो, और वीडियो को प्रमोट करो, लोगों को बताओ, ताकि ज्यादा फिजाद लोग सेलेक्ट हो पाएं, ठीक है, तो यह चुछे है, प्ली तो मैं आपसे आपके पुरी दिन भर का एक मिनट मांग रहा हूँ, ठीक है, अगर आप दे सकते हैं, तो जरूर दीजेगा, ठीक है, तो अगर आप देते रहेंगे दोस्तों, तो मैं इस तरह से और हसी खुसी वीडियो बनाता रहूंगा, ठीक है, और अगर आप नहीं दे एस तरह के जो होते हैं, इसके झाजी की भूमिका के बारे में देखते हैं, कि Cag की भूमिका क्या होती है ठीक है, तो इसकी भूमिका को मैं ने तीन अलग-लग पार्ट में लिखा हुआ है, क्योंकि यहां से कभी कभी चुश्चन आ जाता है, कुछ निखमों की लेखा का प पूरा का पूरा का करता है वह हिनकता आई बैगाल का तयार करता है दे जाके राष्पति या संबधिन सरकार को देता नेकिन कुछ जगह पर नीजी पसेवर अंकेक शक जो प्राइवette आडिटर होते हैं चार्ड्रेर एकांटेंट होते हैं वो आ जाते हैं ओ लोग ठीक हैं और केंडर सरकार क्या नियुद करती है यह और पूरी तरह से जाते हैं जेसे साइट है यह पूरी तरीके से डिपेंड होती है किसके उपर प्राइवेट प्राइवेट अगर हम प्रथम लेखागार की बात करें तो इनका नाम था वी नर्सिंग राओ ठीक है और वर्तमान में कौन है तो ससिकान सर्मा 2013 में इनकी नियुक्ति होई थी दोस्तों और 2017 तक यह रहेंगे सेप्टमबर तक 24 सेप्टमबर तक इनका डेट है और इनके बारे में अगर थोड़ी सी चीज़े जान लिजे यह ब्यस्सी जो किये हुए है इलाबाद इनर्शी से किये हमें इसके बाद यह कैग में आ गए है अगला वीडियो होगा दोस्तों मैं कुछ टाइम के लिए सोच रहा हूं रोकूं और फिर इसके बाद हम लोग बात करेंगे संसत के उपर फिर हम संसत सुरू करेंगे तो पूरी के पूरी संसत को अच्छे से कवर करेंगे लोग सभा राज सभा और उनकी क्या होगेता है व सब्सक्राइब करेंगे और इस तरह के से अगला तीन चाल लेक्षर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा ठीक है इंपॉर्टेंट तो सारे लेक्षर हैं आप देखी रहे होंगे ठीक है तो वीडियो कर आपको पसंद आ रहा हूं दोस्तों तो प्लीज पहली बात तो वीडियो को सब्सक्राइब करिए वीडियो ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आप रोज नएने वीडियो पासके और मैं कोसिज करता हूं कि डेली एक वीडियो डालूं कभी के बार नहीं डाल पाता हूं तो उसके लिए छमा चाहता हूं आपसे ठीक है बह